हलो फ्रेंज आज हम बनाने जा रहे हैं बरबटी आलू की एकदम सुखी सब्जी जिसे बनाना काफी आसान है और खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वाधिश्ट और बरबटी अभी मार्केट में वैसे तो बहुत ही आया हुआ है तो चलिए आज हम बरबटी आलू की बरबटी आलू की सब्जी बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया है 300 ग्राम बरबटी को अच्छा से हमने वश कर लिया है और इसको काटने का तरीका इस तरह से सारा बरबटी को एक साथ जमा कर लेंगे इसका उपर का पोशन और नीचे का पोशन मिलाती हुए सारे बरबट को इस तरह से हाथ में एक कठा जमा कर लेंगे क्योंकि यह बहुत पतली पतली लेर रहता है तो इसे काटने में टाइम लगता है इस तरह से हम एक कठा करके ले लेंगे और इसका साइज हम 2-2 इंच का दूरी छोड़ते हुए अपना हिसाब से हम इसका साइज का कट तो इसका देखने में जब सबजी तयार होगा तो लुक बहुत अच्छा आने वाला है इसलिए हम 2 इंच का दूरी से इसका हमने साइज तयार किया हुआ है आप अपना साइज अकोडिंग इसको तयार कर सकते हो काट के तो आलू का भी हमने साइज से जैसे बरबटी को कट लगाया है उसी तरह से हमने लंबा टाइप में आलू को भी काट के ले लिया है अब सबसे पहले हम कड़ाई बिठाएंगे कड़ाई को अच्छे से गरम होने देना है और हम इस रेसेपी को आज सर्शो तेल में तयार करेंगे तो सर्शो को तेल हमने 2 से 3 चमच बराबर कड जीरा तो कुछ सेकनों के लिए ये दोनों चीज को हम अच्छ से चटकने तक वेट करेंगे ताकि इसका फ्लेवर अच्छा आए अब इसके अंदर में हमें मिलाना है चोपट अनियन हमने एक पीस पूरा बारिके से अनियन को चॉप कर लिया था इसको भी अच्छ से हमें से करें तो ऊंयन को उसके बाद में मिला हैंगे अद्रक लसन ग्रेट आपर बस ने से खरक पुरुब हरी मर्ची कर लिया जायं करेंगे तो हरी मर्ची अपर खरकु अं भॉनाइं करेंगे उसके बाद इसके अंदर में हम मिलादेंगे अनिय시면 पिस कर की रखा हुआ थहली में इसलिए इसी ओयल के सासाथ और प्याज का सासाथ में हमारा आलू भी सेलो फ्राई हो जाएगा तो आलू को हमें इस तरह से पहले ही फ्राई कर लेना है इनी मसालों के साथ में तकि मसाला भी हमारा जलेना और आलू भी हमारा सेलो फ्राई हो सासाथ ओनियन और आलू एकिसा से करेंगे लग बख 1-2 मिनट कंटिनियु फ्राई करने क बाद सारा मसाला का कलर हमारा जेंच हो गया है अलो भी सेलो फ्राई हो चुका है अब इसके अंदर में मिला देंगे टोमेटो टोमेटो हमने एक पीस लिया हुआ है टोमेटो मिलाने कबाद भी थोड़ा देर भुनाई क करेंगे ताकि टॉमेटो भी इनी सारा चीजों के साथ में सॉफ्ट हो उसके बाद हमने बरबटी को एड करना है लास्ट में और दुबारा से सारा चीजों को हमें इस तरह से मिक्सप करते हुए कंटिनियू बुनाई करना है इसमें हम एक मूद भी पाने इस्तमाल नहीं करें अब इसके अंदर में हम मिला देंगे कुछ पाउडर मसला इसमें धनिया पाउडर वांटी स्पुन जीरा पाउडर वांटी स्पुन मिर्ची पाउडर वांटी स्पुन और हल्दी पाउडर वांटी स्पुन हमने ले लिया है और इसमें मिला दिया है अब अच्छा से सारा पाउडर मसला को सबजी में अच्छा से मिक्स अप कर लेंगे और भुनाई करेंगे यह बिल्कुल जलेगा नहीं मसला क्योंकि बरबटी के अंदर काफी मोईज़र आता है अपने आपी पानी रिलीज होता है तो इसमें हम पानी एक्ष्ट्रा यूज नहीं करेंगे इस सबज मिडियम टो जली के भुणाई करा मेंचा से 2 तीर मिनेट भुनाई करने कऊच करने के कम से कम 9-10 मिनेट का लो-'tो मिडियम पानी न tub 10 मिनिट बाद हमने धकन को निकाल दिया है और इसका बीच में हमने एक दो बार चला लिया था सबजी को बीच बीच में आपको एक दो बार चेक करना है तो इस तरह से बीना एक मूत पानी मिलाए हुए हमारे बरबटी आलू की सूखी सबजी बिल्कुल बनके तयार है आलू अच्छे से सॉफ्ट हो चुआ है और बरबटी भी अच्छे से सॉफ्ट हो चुआ है तो इस तरह से हमारी सूखी बरबटी आलू की सबजी बनके तयार है एक मूत पानी मिलाए बिना और बेसीक घर में पढ़िए दो देखते ही इसका लुस बहुत अच्छा आ रहा है और देखने में जितना अच्छा लग रहा है यह खाने में उतना ही स्वादिष्ट लगता है और आप इसको दाल बना के दाल और बरबटी आलू की सबजी सुखी और चावल के साथ में गरम-गरम आप सौफ कर सकते हो चाए तो आप इसको पौरोठा या रोटी के साथ में भी ले करना और आप मेरे चैनल पर पहले बार आ रहे हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना तो थैंक्स पर वाचिंग इतना दिस साथ देने के लिए बाबाई फ्रेंस अब गूद टे